हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, सबसे बड़ी जो बात है, जो भी डाटा हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं वो लगभग एग्जाम में मैच हो रहे हैं सारे क्वेश्चन हमारे, तो ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है आप सभी के लिए। और जो भी भाई इस चैनल से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि उनका हरियाणा जीके का एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि हमने नोट किया है कि जो भी एग्जाम हो रहे हैं या फिर आने वाले समय में आपके जो भी एग्जाम होंगे तो हमारी जो जीके है लगभग वो मैच हो रही है, तो आपके लिए ये एक प्लस पॉइंट है भाई, ठीक है। तो इस सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं, तो आप सभी इस वीडियो के साथ बने रहें। और दोस्तों, क्लास अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं, और जो नए साथी हैं चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो प्रसिद्ध बुआ कुंवारी मंदिर हरियाणा में कहाँ पर है? मैं मंदिर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये मंदिर कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये आपका हिसार में है, तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। चंडी देवी के नाम पर किस शहर की स्थापना हुई है? तो इसका जो राइट आंसर बन जाएगा चंडीगढ़, यानी कि बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है, क्योंकि ये एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर तीन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस टॉपिक से बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हर शिफ्ट में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, लगभग हम ये कह सकते हैं। तो शीतला माता, जिसका यानी कि गुरुग्राम में एक मंदिर है शीतला माता का, और ये किस वास्तु पद्धति यानी कि किस कला से बना हुआ है, कौन सी कला का इस पर प्रभाव है, तो इसका जो राइट बनेगा राजस्थानी। कौन सी रहेगी? राजस्थानी रहेगी। और शीतला माता को मसानी माता के नाम से भी जानते हैं, जबकि मसानी बांध कौन सा? मसानी बांध आपका साहिबी नदी पर रेवाड़ी में है, तो आपको ध्यान रखना है। और ये चेचक की देवी भी कहते हैं, किसके नाम से जानते हैं? चेचक की देवी के नाम से भी इसे जानते हैं। तो इसका मेला लगता है भाई, ठीक है ना, गुरुग्राम में। तो ये मंदिर भी गुरुग्राम में है, तो इसका जो राइट है ए बिल्कुल इसका सही आंसर है। और दोस्तों, अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि हमारा एक भी नंबर नहीं कटना चाहिए हरियाणा जीके से संबंधित, तो आप हमारे एक हज़ार क्वेश्चन अच्छे लेवल के ज्वाइन कर सकते हैं। चाहे आपका कोई भी कैसा भी एग्जाम है हरियाणा का HSSC से संबंधित है, वो एक हज़ार क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। साथ में आपको दो हज़ार इक्कीस की करंट अफेयर फ्री मिलेगी, साथ में आपको दस एग्रीकल्चर और एनिमल के प्रैक्टिस सेट फ्री मिलेंगे। तो ये सब कुछ केवल उनासी रुपये में आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि हमें ग्राम सचिव पटवारी कैनाल पटवारी के भी नोट्स चाहिए तो वो भी और ये भी सारा डाटा निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा। तो इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है, यहाँ से पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी और यहीं से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस है भाई, ये नंबर आपके सामने है। तो दुर्गा माता मंदिर रोहतक का उद्घाटन देश के किस प्रधानमंत्री ने किया? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा श्री लाल बहादुर शास्त्री। दुर्गा माता मंदिर कहाँ पर है? रोहतक में है। तो इसका उद्घाटन किसने किया? श्री लाल बहादुर शास्त्री। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है।
छड़ी नृत्य का सबसे अधिक संबंध हरियाणा के किस जिले से है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा, छड़ी नृत्य का संबंध है आपका हिसार से। कहाँ से है? हिसार से। और एक घनघोर नृत्य, कौन सा आपका घनघोर नृत्य है? तो ये भी आपका कहाँ का प्रसिद्ध है? हिसार का है। और ये किससे संबंधित है? शिव पार्वती से, जो कि गौरी देवी की याद में यानी कि लगाया जाता है, मनाया जाता है ये नृत्य। तो आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट बनेगा तो ए बिल्कुल इसका सही आंसर है। और दोस्तों ये जो आपका कौन सा धमाल नृत्य है, कौन सा धमाल नृत्य आपका महेंद्रगढ़, गुरुग्राम और झज्जर का काफ़ी प्रसिद्ध है। और साथ के साथ पूछ ले लूर नृत्य तो जींद का काफ़ी प्रसिद्ध रहेगा। तो बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं। और पूछ लेता है लूर नृत्य किस क्षेत्र का प्रसिद्ध है, तो पश्चिमी क्षेत्र भी आ सकता है, तो ध्यान रखना। बाकी जिला कौन सा रहेगा? जींद रहेगा लूर नृत्य के लिए, जबकि इसका जो राइट आंसर है ए बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा का एकमात्र अमर बलिदानी इंकलाब मंदिर कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये आपका यमुनानगर में है। कहाँ पर है? यमुनानगर में है। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात एक अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार रिपीट हुआ है और बिल्कुल आप इसका आंसर दे सकते हैं। दक्षिण एशिया की प्रथम महिला स्मारक कौन सा है? तो ये जो रजिया सुल्तान है, कौन सा है? रजिया सुल्तान है। तो ये एशिया की पहली महिला शासक भी है और इनका संबंध कहाँ से है? कैथल से है। तो इसका जो मकबरा है वो भी आपका कहाँ पर है? कैथल में रजिया सुल्तान का। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा ए बिल्कुल सही आंसर है। और शेख मूसा की मज़ार ये आपकी कहाँ पर है? तो ये आपकी शेख मूसा की मज़ार आपकी मेवात में है, जो कि चौदहवीं शताब्दी की बनी हुई है। तो ध्यान रखना, तो इसका जो राइट है यानी कि ए बिल्कुल सही आंसर है। पीर चेतन शाह की मज़ार कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये भी आपकी कहाँ पर है? तो कैथल में, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। और दोस्तों ये क्वेश्चन एक अच्छा क्वेश्चन है, अभी हमने इससे पहले क्वेश्चन कंप्लीट किया, उसी का हम पर्यायवाची कह सकते हैं इसे। तो हरियाणा की छोटी पीर किसे कहते हैं? तो पीर चेतन शाह की मज़ार को कहते हैं। किसे कहते हैं? पीर चेतन शाह की मज़ार को हरियाणा की छोटी पीर भी कहते हैं। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। सती का तालाब कहाँ पर है? तो इसका जो राइट बनेगा सती का तालाब होडल में है। और होडल आपका कहाँ पर है? पलवल में है। तो होडल एक विधानसभा सीट है और ये आरक्षित सीट है भाई। कौन सी है? आरक्षित सीट रहेगी, तो आपको ध्यान रखना है। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। हरियाणा के किस जिले में सबसे अधिक कछारी मिट्टी पाई जाती है? तो इसका जो राइट बनेगा, अगर इसके चारों ऑप्शन देखें तो इसका जो राइट बनेगा भिवानी बनेगा। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। शिवालिक पर्वतमाला पर स्थित पर्यटक स्थल कौन सा रहेगा? तो मोरनी हिल्स पर्वत, यानी कि मोरनी हिल्स पर यानी कि हम कह सकते हैं, जबकि ढोसी की जो पहाड़ी है आपकी ये तो अरावली क्षेत्र की है भाई, जबकि सुल्तानपुर अमेठी ऐसा कुछ है नहीं। तो इसके अकॉर्डिंग चलें, शिवालिक पर्वतमाला के अकॉर्डिंग चलें तो मोरनी पर्यटक स्थल के नाम से भी हम कह सकते हैं। तो बी बिल्कुल इसका राइट है।
दोस्तों ये क्वेश्चन एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन हम कह सकते हैं। एलुवियन मिट्टी का संबंध किससे है, तो यानी कि किस नदी से इसका संबंध रहेगा, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा घग्गर नदी भी है, यमुना नदी भी है, लेकिन एलुवियम जो मिट्टी है सबसे अधिक कहाँ पर मिलती है हरियाणा में, तो जींद में मिलती है, तो ध्यान रखना। तो इसका जो राइट बनेगा सी बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों अगर आपसे दो तीन मिट्टियों के नाम पूछ ले, जैसे आपसे पूछ ले भाई कि भारी मिट्टी या डाक मिट्टी तो थानेश्वर में मिलती है, जिसे हम सोलर चीका कठोर मिट्टी के नाम से जानते हैं। और अगर आपसे पूछ ले पीली धूसर मिट्टी, कौन सी पीली धूसर मिट्टी सबसे अधिक कहाँ पर मिलती है, तो अंबाला और कैथल में मिलती है। जबकि लाल मिट्टी, लाल मिट्टी आपकी सिरसा में सबसे अधिक मिलती है। और लाल चेस्टनट मिट्टी अगर आपसे पूछ ले तो यमुनानगर रहेगा। और जो मैदानी भाग है हरियाणा का, उसका रंग कैसा है मिट्टी का, पीला रंग है सबसे अधिक मैदानी भाग की जो मिट्टी है। तो इसका जो राइट बनेगा यानी कि सी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा में किस पर्वतीय क्षेत्र की निगरानी ड्रोन से करवाई जाएगी, तो इसका जो राइट बनेगा किस क्षेत्र की, तो यानी कि अरावली पर्वत क्षेत्र रहेगा, तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और दोस्तों इसमें जो ऑप्शन तीन है कपूरी की पहाड़ियाँ, तो इसका जो राइट बनेगा ये चरखी दादरी में है, और शिवालिक उत्तरी पूर्वी क्षेत्र और अरावली आपके दक्षिण पश्चिम क्षेत्र में, तो इसका ए बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा का कुल कृषि क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है, तो इसका जो राइट बनेगा डी बिल्कुल सही आंसर रहेगा, तो डी बिल्कुल इसका सही है। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बाद हरियाणा को किस क्षेत्र का भाग था, अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बाद हरियाणा किस क्षेत्र का भाग था, तो इसका जो राइट बनेगा पंजाब का भाग। किसका, सॉरी अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बाद किसका भाग बन गया, तो पंजाब ही रहेगा। इसमें चार ऑप्शन उसके अकॉर्डिंग चलेंगे, तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। रानिया का विद्रोह कब हुआ, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। रानिया का विद्रोह कब हुआ, तो अठारह सौ अठारह में हुआ। रानिया आपका कहाँ पर है, सिरसा में है। और छछरौली का विद्रोह किसका, छछरौली का विद्रोह भी अठारह सौ अठारह है। छछरौली आपका कहाँ पर है, यमुनानगर में है। और पूछ ले जींद का विद्रोह, तो अठारह सौ चौदह जींद में हुआ है, प्रताप सिंह थे उसके नेतृत्वकर्ता, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। लोहारू का विद्रोह अठारह सौ तीस रहेगा, तो मतलब कि किसानों का विद्रोह अठारह सौ चौबीस रहेगा। और दोस्तों एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, लाडवा का विद्रोह किसका, लाडवा का विद्रोह, ये आसान है, कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ, तो ये कब हुआ आप हमें मैसेज करके जरूर बताएं। तो इसका जो राइट बनेगा डी बिल्कुल सही आंसर है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने हिसार के कैटल फार्म की स्थापना कभी, तो इसका जो कब की, इसका जो राइट आंसर बनेगा अठारह सौ नौ, यानी कि ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा। जमींदार लीग की स्थापना कब हुई, तो इसका जो राइट बनेगा उन्नीस सौ चौबीस, और किससे संबंधित है, छोटू राम से संबंधित है। छोटू राम का संबंध गढ़ी शापला, और ये आपका कहाँ पर है, रोहतक में, तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। असहयोग आंदोलन का एकमात्र विरोध किसने किया हरियाणा में, तो इसका जो राइट बनेगा सर छोटू राम ने। किसने किया, सर छोटू राम ने, तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है।
सेंटर फ्रेश का कारखाना हरियाणा के किस स्थान पर है? तो इसका जो राइट बनेगा, सेंटर फ्रेश का कारखाना कहाँ पर है? तो मानेसर में है। कहाँ पर है? मानेसर में है। और मानेसर आपका कहाँ पर है? गुरुग्राम में। और मानेसर को ग्यारहवां नगर निगम बनाया गया है। कब बनाया गया? तेईस दिसंबर 2020 है। और जो नगर निगम का जो अध्यक्ष होता है उसे महापौर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? महापौर बोलते हैं, जो कि ग्राम सचिव के लिए जरूर ये पूछ लेगा आपसे कि भाई कौन से, यानी कि नगर निगम का कौन महापौर अध्यक्ष वगैरह जो भी है वो किसका है। तो ऐसे यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, तो वो एक बार ज़रूर देख लेना। इसका जो राइट बनेगा तो सी बिल्कुल सही आंसर है। ज्वेलरी पार्क कहाँ पर है? तो गढ़ी हसरू। तो इसका जो राइट बनेगा ए बिल्कुल सही आंसर है, जो कि आपका कहाँ पर है? गुरुग्राम में है। अमोनिया प्लांट कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा अमोनिया आपका जो प्लांट है पानीपत, तो बी बिल्कुल इसका राइट बनेगा। तो दोस्तों सारे के सारे क्वेश्चन अच्छे हैं आज की वीडियो में भी। नेस्ले कंपनी उद्योग कहाँ पर है? तो इसका जो राइट बनेगा ये आपका कहाँ पर है? समालखा। कहाँ पर है? समालखा। तो आप जानते हैं समालखा कहाँ पर है, तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। हरियाणा के किस जिले में चंद्रयान के उपकरणों का निर्माण किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा यानी कि चंद्रयान के जो उपकरण आपके अंबाला में बनाए जाते हैं। और मंगलयान किसके? मंगलयान के उपकरण आपके फरीदाबाद, जिसे फरीदाबाद को मलिन बस्तियों का शहर भी कहते हैं। मेहंदी उद्योग भी फरीदाबाद का काफ़ी प्रसिद्ध है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट है यानी कि बी बिल्कुल सही आंसर है। बीएमटी उद्योग इकाई हरियाणा में कहाँ पर है? तो गन्नौर इसका राइट आंसर रहेगा, ए बिल्कुल सही आंसर है। चमड़ा सफाई उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध रहेगा? तो इसका जो राइट बनेगा जींद का प्रसिद्ध है। कहाँ का है? जींद का, तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। लखानी जूता उद्योग की स्थापना फरीदाबाद में कब हुई? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा कब हुई है? उन्नीस सौ इक्यावन, उनहत्तर, छियासठ या छिहत्तर। दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा उन्नीस सौ छियासठ रहेगा। और दोस्तों आज की क्लास में केवल इतने ही क्वेश्चन है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं। जो नए साथी चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों जिसको नोट्स वगैरह चाहिए तो वो हमें इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकता है, यहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस। और केवल निन्यानवे रुपये आपको पे करना है, ज़्यादा फीस नहीं है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।